नमस्ते, welcome to SANGITA FASHION. आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये बहुत खूबसूरत ब्लाउज डिज़ाइन है। इसकी चेस्ट थर्टी फाइव की है, ये इसकी हाइट साढ़े तेरह इंच है, आर्म होल सिक्स और शोल्डर भी सिक्स इंच का है। अब हम इसका गले का आकार बनाएंगे। तो अब हम गले का आकार बनाने के लिए यहाँ से मैं शोल्डर पट्टी तीन इंच की ले रही हूँ और यहाँ से नीचे से गला पट्टी साढ़े तीन इंच की ले रही हूँ। तो ये साढ़े तीन इंच की गला पट्टी के साथ हम ढाई इंच का, आ, ये, अम, सर्कल स्क्वायर बनाएंगे। ढाई इंच के स्क्वायर के साथ आज हम गले के आकार और उसमें निकाल लेंगे। अब यहाँ से मैं गोल सर्कल से ये गले का आकार निकाल रही हूँ। तो यहाँ पे मैं कस्टमर की डिमांड के हिसाब से आज का बहुत ही खूबसूरत गले का आकार निकाल रही हूँ। तो यहाँ से मैंने ढाई साढ़े तीन इंच का लिया था, तो नीचे के साइड आधा इंच सिलाई मार्जिन के साथ जाएगा और ये तीन इंच को ढाई इंच, डेढ़ इंच और डेढ़ इंच इस तरह से ये यहाँ पे ये डायमंड शेप बना लेना है। तो ये डायमंड शेप के साथ हम बाकी का भी ये शेप बनाएंगे। तो यहाँ से दो इंच का मैंने अंतर लिया है और यहाँ से एक इंच और इस अंतर के साथ इस तरह से ये गले का आकार बना लिए हूँ। ये गले का आकार बनाने के बाद इस तरह से स्ट्रेट आकार देना है। स्ट्रेट आकार देने के बाद यहाँ पे मैं उस आकार को अब देखिए इस तरह से डायमंड अर्न शेप के ऊपर यहाँ तक ये आकार बना लेना है। फिर इसके बाद आज, डायमंड शेप के बाद यहाँ से मैंने ये जो हमने, अ, स्ट्रेट आकार बना लिया है तो वो स्ट्रेट आकार को बीच सेंटर लेना है और फिर ये सर्कल का आकार दे देना है। तो ये सर्कल के आकार के साथ आज हम गले की डिज़ाइन बनाएंगे। तो इस तरह से आप सर्कल का आकार अच्छी तरह से निकालने के लिए एक स्ट्रेट लाइन के साथ आप आकार निकाल सकते हैं। इस आकार को निकालने के बाद हम आकार को कट कर लेंगे। हमारा जो सर्कल का आकार है उसको कट कर लेना है। फिर पिंस को वो निकाल लेना है। पिंस को निकालने के बाद नीचे के साइड से अस्तर का कपड़ा और ऊपर की साइड से ये, ये ब्लाउज़ का फैब्रिक रखकर कुछ इस तरह से पिन से इसको पैक कर लेना है। पिन से पैक करने के बाद अब हम इसके ऊपर टिप लगाएंगे। यहाँ पे मैंने पेपर पट्टी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो अगर आप बिना पेपर पट्टी के साथ अगर कोई काम कर रहे हो तो काम करते वक्त आपको, आपको फिनिशिंग का ध्यान बहुत अच्छी तरह से रखना पड़ेगा। अब यहाँ से ये हमने नीचे के साइड जो कमर पट्टी होती है उसके ऊपर भी ये टिप लगा ली है। तो इसकी वजह से क्या होगा कि हमारे गले का आकार और नीचे कमर कमर का आकार है दोनों एक साथ बन जाएँगे। अब ये गले का आकार अच्छी तरह से निकालने के लिए ये कट्स देना ज़रूरी है। फिर उसके बाद इसको पलटी कर देना है। पलटी करने की वजह से हमारे जो हमने टिप लगाई थी वो धागे अंदर के साइड पे चले जाएँगे। तो वो ये यहाँ पे अगर प्रेस टिप लगाने के बाद हमारे गले का आकार अच्छी तरह से आ जाएगा। फिर अब उसके बाद ये बाहर के साइड से भी टिप लगानी है। तो ये टिप लगाने के बाद आज देखिए इस तरह से बहुत ही खूबसूरत हमारे ब्लाउज़ का आकार तैयार हो गया। अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन बनाने के लिए रेडी है। तो अब यहाँ से आपको जहाँ जहाँ पे ये बाहर कपड़ा ना निकाले वह उंगली की मदद से आप ये कपड़ा निकाल सकते हैं। ये पूरी तरह से पैक हो जाने के बाद अब हम इसके ऊपर डिज़ाइन का आकार बनाएँगे। तो नीचे के साइड से जो मैंने अस्तर के ऊपर लगाया था उसी को मैं यहाँ पे छाप रही हूँ। तो उसको वो इसी टाइप और फिर फिर जो कपड़ा हमने अभी ड्रॉ किया था उसको इसी के ऊपर इस तरह से छाप लेना है। छापने के बाद उसका आकार को वो निकाल कर ये टक्स लगा लेना है। ये टक्स अक्स उसी आकार के अंदाज में आपको लगानी है ताकि हमारी डिज़ाइन को ऊपर ये टक्स ना जाए। अब उसके बाद यहाँ पे मैं लेस लगा रही हूँ। तो लेस मैंने ये पट्टी लेस ली हुई है। आप जो चाहे वो लेस यहाँ पे लगा सकते हैं, लेकिन जो पट्टी लेस है वो अच्छी तरह से घूमती है। और अगर यहाँ पे घूमने वाली लेस हो तो हमारी डिज़ाइन और हमारे गले का आकार है उसमें बहुत अच्छी तरह से बैठ जाती है। अब यहाँ से ये इस तरह से उसके ऊपर फिर से डबल टिप लगा लेनी है। तो वो हमारा एक सेंटीमीटर की जो लेस होती है उसमें डबल टिप ज़रूरी होती है, तो ये हमारा ब्लाउज़ फिनिशिंग में दिख जाएगा। अब हमने जो डिज़ाइन का आकार बनाया था उस आकार के ऊपर इस तरह से हमें ये हमने लेस लगाई है। यहाँ पे आप दूसरे साड़ी का जो वो कलर होता है वो भी आप पेपर पट्टी के साथ लगा सकते हैं। तो ये जो आकार है ये बहुत अच्छी तरह से दिख जाता है। और मैंने कस्टमर की डिमांड के हिसाब से यहाँ पे उनको सिर्फ लेस वर्क चाहिए था, गले का आकार और ये ये लेस वर्क। तो यहाँ पे ये डबल गले का आकार हो गया और ये लेस वर्क हो गया। तो इसी टाइप जो कस्टमर की डिमांड होती है मैं उसी डिमांड के हिसाब से काम करती हूँ। तो ये कस्टमर की डिमांड थी, मैंने उसी हिसाब से काम कर लिया है। अब यहाँ पे ये कंप्लीट हुआ। फिर इसके ऊपर मैं डबल टिप लगा रही हूँ।
डबल टिप लगाने से हमारी लेस लेस बहुत अच्छी तरह से बैठ जाएगी। और यहाँ पे अगर पट्टी लेस हो तो इस तरह से अच्छी तरह से बैठ जाती है। और अगर और मार्केट में जो भी लेस आए तो वो सिर्फ इसी तरह टाइप घूमनी चाहिए तो वो बहुत अच्छी तरह से बैठ जाती है। अब ये यहाँ पे जो खाली जगह थी उसके ऊपर मैंने ये गोल्डन बटन्स लिए हुए हैं। ये आपको बाज़ार में बहुत अच्छी तरह से आसानी से मिल जाएंगे। अब यहाँ पे मैंने जो गले का आकार से निकला हुआ कपड़ा था उसको स्ट्रेट कट कर लिया है और हम इसके लिए ये सीधे वाले लटकन बनाएंगे। सीधे वाले लटकन जो होते हैं वो हर कोई बना सकता है, लेकिन वो वो ब्लाउज़ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बन जाते हैं। तो आप इस टाइप से ये सीधे वाले लटकन बना सकते हैं। अब देखिए इस तरह से इसको पलटी कर देना है। अब पलटी करने के बाद ये कट करके ब्लाउज़ के ऊपर अटैच करना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और ऐसे कई सारे वीडियो के ब्लाउज़ वीडियो मेरे चैनल पे है, आप एक बार चैनल पे विज़िट करके ज़रूर देख लेना। और अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.